हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। चलिए आज सुनते हैं एक कहानी जिसमें एक युवक ये परेशान है कि प्रेम विवाह करना चाहिए या पहले शादी करना चाहिए फिर प्रेम करना चाहिए। तो हुआ ऐसा कि एक बार एक युवक अपने दादी जी से पूछा कि ऐसा क्यों होता है कि इंसान प्यार तो किसी और से करता है लेकिन शादी किसी और से। तो प्रश्न सुनकर दादी जी बोले, बेटा तुम्हारे प्रश्न का उत्तर देने के लिए मैं तुम्हें एक काम देती हूँ। पहले तुम गेहूं के खेत में जाओ और सबसे अच्छी गेहूं की बाली चुनकर मेरे लिए ले आओ, लेकिन शर्त यह है कि उस गेहूं की बाली का चुनाव तुम्हें एक बार देखकर ही करना होगा। अगर एक बार तुम उसे छोड़कर आगे बढ़ गए तो वापस जाकर उस बाली को नहीं चुन सकते। तो युवक गेहूं के खेत में चला गया और गेहूं की बालियों की मुआयना करने लगा। कई बालियां देखने में उसे बहुत अच्छी लगी। फिर उसे तोड़ने का मन भी हुआ। फिर मन में उसके विचार आया कि हो सकता है आगे बढ़ने पर उसे अच्छी बाली मिल जाए और बिना तोड़े वो आगे बढ़ जाता। कुछ दूर जाने के बाद उसे एक अच्छी गेहूं की बाली दिखाई दी। फिर वही मन में विचार आ गया। ऐसे करते करते पूरा खेत ही खत्म हो गया, पर वो एक भी गेहूं की बाली तोड़ नहीं पाया और खाली हाथ दादी जी के वापस आ गया। और दादी जी से उसने सारी कहानी बताई। तो दादी जी बोली कि बेटा, जैसी गलती तुमने अभी कुछ देर पहले गेहूं के खेत में की ना, वैसी ही गलती प्रेम में पड़ने वाले लोग वास्तविक जीवन में करते हैं और वे बेहतर की तलाश में उस इंसान को खो देते हैं जो उनका बेहतरीन साथी हो सकता था। तो युवक ने पूछा, तो क्या इसका अर्थ है कि किसी को प्रेम में नहीं पड़ना चाहिए? तो दादी जी ने कहा, नहीं, ऐसा नहीं है, कोई भी प्रेम में पड़ सकता है यदि कोई योग्य व्यक्ति मिल जाए, लेकिन जब भी किसी से प्रेम करो तो सच्चे मन से करो। तो कभी उसे गुस्से, अहंकार और किसी अन्य से तुलना के कारण उसे मत छोड़ो। फिर युवक ने कहा, पर ऐसा क्यों होता है दादी जी कि इंसान जिससे प्रेम करता है उसे छोड़कर दूसरे से शादी कर लेता है? अब यह प्रश्न सुनकर दादी जी बोली, इसका उत्तर देने के लिए फिर मैं तुम्हें एक काम देती हूँ। तुम इस बार मक्के के खेत में जाओ और सबसे बड़ा मक्का चुनकर मेरे लिए ले आओ, लेकिन शर्त वही पहले वाली ही है कि जिसे तुम एक बार पीछे छोड़ दोगे उसे दोबारा नहीं चुन सकते।
तो युवक मक्के के खेत में गया, किंतु इस बार बहुत सावधान था। वो पहले वाली गलती नहीं दोहराना चाहता था, इसलिए खेत के बीचों बीच पहुंचकर एक मध्यम आकार का मक्का तोड़कर वापस आ गया और दादी जी को आकर बताया कि उसने मक्के का चुनाव कैसे किया। तो दादी जी बोले कि अपने पुराने अनुभव के कारण तुम इस बार खाली हाथ नहीं लौटे। तुमने बस एक ठीक ठाक सा मक्का खोजा और यकीन कर लिया कि यही सबसे अच्छा है। वास्तविक जीवन में भी लोग इस तरीके से अपने पुराने अनुभव से सीखकर अपनी शादी के लिए चुनाव करते हैं। तो दादी जी की बात सुनकर फिर से युवक जो है दुविधा में पड़ गया। उसे दुविधा में देखकर दादी जी ने पूछा कि अब तुम्हें कौन सी बात परेशान कर रही है? तो दादी जी, आपकी बात सुनने के बाद मैं सोच रहा हूँ कि क्या बेहतर है जिससे प्यार करते हैं उससे शादी करना या जिससे शादी करी है उससे प्यार करना। तो दादी जी ने बोला कि बेटा, ये तो तुम पर निर्भर करता है। तो दोस्तों, जीवन में भी हम जो भी चुनते हैं उसके साथ हम खुश रहते हैं या नहीं, ये सब हमारे खुद के ऊपर निर्भर करता है। इसलिए चुनाव हमें सोच समझ कर करना होगा, या फिर जीवन भर ये सोच कर पछताते रहोगे कि काश मैंने कुछ और चुना होता। लेकिन यह भी सच है कि जब हम खुद में सच्चे और ईमानदार रहेंगे तो हम किसी भी चुनाव में गलत नहीं हो सकते। चलिए दोस्तों, फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा।